नमस्कार दोस्तों, ये क्लोजिंग मार्केट रिपोर्ट है 13 April 2022 के लिए। मेरा नाम ashwani gujral है और ये रिपोर्ट आप तक 5Paisa.com के सौजन्य से पहुँच रही है। अब चार दिन की छुट्टी है मंडे तक, तो अब 18 April 2022 को बाज़ार वापस खुलेंगे। तो बहुत कुछ हुआ है पिछले दो दिन के दौरान और बहुत कुछ होना है, जैसे कि कल जो है HDFC बैंक के नतीजे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से उनका बहुत ज़्यादा रेलेवेंस नहीं है, क्योंकि FII को अगर अच्छे नतीजे भी आप देंगे तो उसने HDFC बैंक को बेचना ही है। तो पहले देखते हैं कि ओवरनाइट क्या-क्या चीज़ें हुई हैं अमेरिका की मार्केट में। उससे पहले अगर आपको हमारा मार्केट एडवाइस, मार्केट इनसाइट्स, जियोपॉलिटिक्स पे हमारी राय, ग्लोबल इवेंट्स पे हमारा एडवाइस चाहिए हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक 5Paisa.com का डीमैट लिंक है, उसके थ्रू अकाउंट खुलवाएँ, फंड ट्रांसफ़र करें और स्क्रीनशॉट nine eight seven one zero double six double three seven पर भेजें और वहाँ से आपको एक प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप में ले जाया जाएगा, जहाँ आपको ये सब जानकारियाँ मिलेंगी। अब S&P 500 जो है, यहाँ आप ये देख सकते हैं कि जो परसों की रैली थी वो पूरी तरह से कल जो है वाइप आउट हो गई। और ये जो हमने यहाँ पे फिबोनाची टूल लगाया हुआ है, जो, जो कि 50% मार्क डिफाइन कर रहा था 4400 के लेवल पे, वो 50% जोन जो है S&P 500 ने तोड़ दिया है। तो इससे जो है और नीचे के लेवल्स ओपन अप होते हैं। तो अगला लेवल है 4346 और उसके बाद हम जो है 4262 के लेवल तक S&P 500 में गिर सकते हैं। लेकिन और जो वरिंग बात है वो नैस्डैक कंपोजिट में है, जहाँ की हमने पूरी रैली यहाँ भी गवा दी और यहाँ पे अगर हम ये तेरह तीन सौ पचास से नीचे चलते हैं तो रीटेस्ट ऑफ लो पॉसिबल है। लेकिन ये सब हुआ क्यों? मेरे हिसाब से जो बॉन्ड यील्ड है यूएस की, वो कल जो है वापस स्ट्रांगली एक रैलिंग मोड में आ गई और वहाँ पे न्यू हाइज की उम्मीद है। कुछ लोग कह रहे हैं तीन परसेंट तक भी जाएगा। अगर ऐसा होता है तो अमेरिका में इंटरेस्ट रेट्स पे अपसाइड प्रेशर रहेगा और इंटरेस्ट रेट ऊपर जाएँगे। मीनवाइल अगर हम ब्रेंट क्रूड की बात करें तो ये कुछ 111 111.7 तक गया है। अब ये वरिंग जोन में आ रहा है। 104.5 तक इतनी परेशानी नहीं थी, लेकिन अब जो है इसमें ऐसा लग रहा है कि शायद ये वापस ब्रेकआउट करने वाला है। इसमें रशिया ने जो फिनलैंड, स्वीडन वगैरह को धमकियाँ दी हैं, उनका भी कुछ हाथ हो सकता है। बट ओवरऑल जो है ब्रेंट क्रूड में भी अपसाइड है, बॉन्ड यील्ड्स में अपसाइड है, विश्व बाजारों में डाउनसाइड है। तो इसके चलते while S G X Nifty Monday तक चेंज हो सकता है, लेकिन एक आपको गाइड मिल जाता है, अंदाज़ा उससे लग जाता है कि कहाँ ओपनिंग हो सकती है। तो इस वक्त हम जो है सेवनटीन थ्री ट्वेंटी फाइव पर हैं एस जी एक्स पे। तो इसका मतलब है कि मार्केट अगर इसी हिसाब से खुलते हैं तो सेवनटीन टू सेवेंटी फाइव के आसपास खुलेंगे। तो अब हम आते हैं निफ्टी पे कि वहाँ पे क्या सीन और स्कोप है। यहाँ पे मैंने कुछ ये support level, resistance level mark किए हैं। तो रेजिस्टेंस के तौर पे आपको सेवनटीन सिक्स हंड्रेड सिक्स ट्वेंटी रखना चाहिए। सपोर्ट जो है ये करंट लेवल पे ही है, सेवनटीन फोर ट्वेंटी से फोर सिक्सटी, और उसके नीचे हम जो है सेवनटीन टू फिफ्टी टू सेवेंटी तक जाएँगे। अब इतना बड़ा अगर गैप डाउन होने वाला है तो उससे होगा क्या कि आप कुछ यहाँ खुलेंगे सपोर्ट जोन में और वापस इस लेवल तक रैली का आपका स्कोप बन सकता है। तो ये बात याद रखनी चाहिए कि अगर आप इस सपोर्ट जोन में खुलते हैं तो आपको बाइंग नहीं कर, सेलिंग नहीं करनी। कई बारी मार्केट यहाँ पे खुलने के बाद इंट्राडे रिकवरी करता है, क्योंकि 200 पॉइंट का आपको डिक्लाइन मिलने वाला है।
ठीक है? तो ये चीज़ ध्यान में रखें कि इतने बड़े गैप डाउन के बाद सेलिंग का स्कोप ख़त्म हो जाता है। ठीक है? ये एक रेंजिंग दो दिन से चल रही थी और इसमें कायदे से गैप डाउन होना चाहिए था, लेकिन वो कायदे से ब्रेक डाउन होना चाहिए था, लेकिन गैप डाउन अगर होगा तो वहाँ से आपको वापस रैली होने का बहुत अच्छा चांस है। सिमिलरली बैंक निफ्टी में भी हम देखें तो यहाँ पे भी आपके जो जोन बन रहे हैं, वो बन रहे हैं कुछ सैंतीस सेकंड, सैंतीस दो सौ के आसपास। तो इसको हम ऐसे मार्क कर सकते हैं और अगर ये जाएगा तो आपको जो है अगला लेवल जो इसमें मिलना चाहिए बैंक निफ्टी पे, वो होना चाहिए कुछ छत्तीस आठ सौ के आसपास, साढ़े सात सौ, आठ सौ, जहाँ पे two hundred day moving average भी है। तो मुझे ये उम्मीद है कि ब्रेंट क्रूड और ग्लोबल मार्केट्स वगैरह देखने के बाद even if H D F C bank के नतीजे बहुत ख़राब नहीं आते और ठीक ठाक आते हैं तो आपको जो है बैंक निफ्टी में डिक्लाइन मिलना बहुत पॉसिबल है। एक चीज़ और मेरे को आपको रिमाइंड करनी थी कि ये इतना बड़ा गैप डाउन क्यों हुआ और हम जो है दो दिन से अमेरिका की मार्केट ऊपर भी गई, फिर भी हम ऊपर नहीं गए एस जी एक्स पे एटलीस्ट। उसकी वजह है इन्फोसिस एडीआर। अब इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये दो दिन से गिरावट कर रहा है और बहुत शार्प डिक्लाइन है, कम से कम दस परसेंट ये नीचे आ गया है। तो मंडे को इन्फोसिस अगर आठ से दस परसेंट नीचे खुले तो कोई बड़ी बात नहीं होनी चाहिए। अगर हम इन्फोसिस का डोमेस्टिक चार्ट देखें तो यहाँ भी डिक्लाइन है, लेकिन एडीआर जितना डिक्लाइन नहीं है। तो मेरे हिसाब से सत्रह सौ का जो जोन है ये इजीली इन्फोसिस में टूट सकता है। अब आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि पिछले साल सारी आईटी कंपनीज ने कहा कि जी बहुत बढ़िया काम चल रहा है, बहुत बढ़िया नतीजे आएँगे, और अब इस साल जो है इनके नतीजे लोअर देन एक्सपेक्टेशन आ रहे हैं। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि मैनेजमेंट्स की बात जो है उसमें आपको बहुत ज़्यादा नमक डाल के उसको लेना चाहिए, क्योंकि मैनेजमेंट्स अक्सर झूठ बोलती हैं। और जैसा कि हम देख रहे हैं कि अब आईटी कंपनीज का सडनली आउटलुक जो है ख़राब हो गया काफ़ी। निफ्टी आईटी में हम देखें तो यहाँ भी जो है ये ब्रेकडाउन लग रहा है कि वापस जो है 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे ब्रेकडाउन आईटी स्टॉक्स में हो सकता है। एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा निफ्टी, बैंक निफ्टी में, कि निफ्टी में यहाँ पे आप 20 डीएमए पे आपको वेंसडे को सपोर्ट मिला था और वहाँ से आप ऊपर गए। अगले दिन आप बिल्कुल ऑलमोस्ट 20 डीएमए पे क्लोज हुए हो। तो ये 20 डीएमए मेरे हिसाब से अब जो है इसका ब्रेकडाउन का टाइम आ गया है और यहाँ से आप सत्रह हज़ार सत्रह दो सौ तक बहुत इजीली जा सकते हो। सिमिलरली बैंक निफ्टी में थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, मेरे हिसाब से ये भी ड्रॉप डाउन कर सकता है अपने 20 डीएमए तक, जो कि 36 800 900 है। तो ये जो रेंज यहाँ चल रही थी ये फाइनली ब्रेकडाउन होने का बहुत अच्छा चांस मुझे लग रहा है, लेकिन इसमें भी गैप डाउन पे सेल ना करें, क्योंकि वहाँ से आपको एक रिकवरी मंडे के दिन ही मिलने का अच्छा चांस है। मुझे उम्मीद नहीं है कि जितने भी नतीजे आ रहे हैं इनसे बाज़ारों पे कोई फ़र्क पड़ेगा। मार्केट जो है इन्फ्लेशन का कॉग्निसेंस यहाँ पे अब जो है लेती हुई नज़र आएगी और उसकी वजह से बैंकों में जो अब तक थोड़ी स्ट्रेंथ थी वो स्ट्रेंथ जाती हुई नज़र आएगी। ग्लोबल मार्केट्स में जो है कमोडिटी प्राइसेस और जो है आपकी बॉन्ड यील्ड्स, इनका असर ज़्यादा रहेगा। तो ये बहुत ज़्यादा माइक्रो मार्केट नहीं है जहाँ इंडिविजुअल रिजल्ट आपको बहुत ज़्यादा बदल पाएँ। और मेन इशू है F I I selling. F I Is के पास कौन से शेयर हैं, या प्राइवेट बैंक्स हैं या आईटी शेयर ज़्यादा हैं, तो इन दोनों जगह उनका सेलिंग पे ज़ोर रहना चाहिए। तो कुछ अगर अच्छे नतीजे आते भी हैं तो ये साल आपको मोस्टली सेल ऑन रैली का साल रहेगा। तो किसी वजह से कोई गैप अप मिल भी जाए तो आपको बेचने के बारे में कंसिडर करना चाहिए। अपसाइड में बाइंग का स्कोप नहीं है और 18,000 18,100 इन द नियर फ्यूचर ऐसा लगता नहीं आएगा। बहुत से लोग ये उम्मीद कर रहे हैं कि कंसोलिडेट करेगी मार्केट, फिर ऊपर जाएगी। मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि जो कांस्टेंट सेल ऑफ़ है, सप्लाई है एफ़ I I की, वो बंद नहीं हो रही। दो चार दिन बंद होती है, उसके बाद फिर वापस सेलिंग आ जाती है। और जितने भी ये इस तरह के इवेंट्स होते हैं, रिज़ल्ट या ये मर्जर या ये जो न्यूज़ फ्लोज होती हैं, उस पर हर वक्त जो है सेलिंग का ही एक्सक्यूज़ होता है। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही। मंडे सुबह मिलते हैं एक नई प्री मार्केट रिपोर्ट के साथ। अपना ध्यान रखें और वीकेंड को एंजॉय करें। Take care and good luck.